Hello my friends, welcome to my channel gardening at home. और आज टाइम है हमारे terrace garden की ब्लूमिंग आपसे शेयर करने का। कौन कौन से विंटर प्लांट्स हमारे यहाँ पे ब्लूमिंग करने लगे हैं और क्या हाल चाल है, क्या अपडेट है, सभी चीज़ें आप लोगों से शेयर करने वाली हूँ। तो वीडियो को पूरा देखिएगा और फर्स्ट टाइम है मेरे चैनल पे तो इसे सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए अपनी सेंटर से ही शुरू करते हैं। हमारे ऑलमोस्ट ब्यूटीफुल मैरीगोल्ड काफ़ी अच्छी ब्लूमिंग कर रहे हैं, देखिए ये हाइब्रिड वाले, और कुछ इनमें से फ्लावर जो हैं वो डैमेज भी हो गए हैं जिन्हें कट आउट करके मुझे हटाना है। तो बिल्कुल जब भी आप के इस तरीके से फ्लावर से ये सूख जाए ना तो इसको हटाते रहिए, क्योंकि ये एक्स्ट्रा एनर्जी बिल्कुल सक करते हैं आपके प्लांट से। तो इनको आज दोपहर में ही मैं बिल्कुल सारी चीज़ें हटाने वाली हूँ, सारे फ्लावर्स जो ड्राई हो चुके हैं। और बीच में हमारे देखिए जाफरी वैरायटी वाले मैरीगोल्ड भी काफ़ी अच्छी ब्लूमिंग कर रहे हैं। और साथ ही में देखिए ये जो हमारे छोटे छोटे से प्लांट्स मैंने लगाए थे सीडलिंग्स अपने इम्पेशंस के, उनमें भी बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग जो है वो स्टार्ट हो गई है लगभग सभी में ऑलमोस्ट, और काफ़ी इस्टेब्लिश भी हो गए हैं हमारे प्लांट। बीच में देखिए ये हमारी गजानिया दोपहर में अच्छे से खिल जाते हैं, मॉर्निंग का टाइम है तो थोड़ा सा बंद है, तो सुबह सुबह ही मैं <laughs> वीडियो बना रही हूँ। और यहाँ पे हमारे वर्बिना लगे हुए हैं जिनके फ्लावर स्पेंड हो गए थे और उनको मैंने कट आउट कर दिया है बिल्कुल ये सारे ही। और यहाँ पे आप देखेंगे ना ग्रीन कारपेट जो मैंने बिछाया हुआ है बीच में, इसमें न जाने कहाँ से कितने सारे प्लांट्स की सीड्स गिरे होंगे, आपको छोटे छोटे से नज़र आएंगे। छोटी छोटी सी जर्मिनेशन हुई है कई सारे पौधों की, तो मालूम नहीं है कि कौन कौन से प्लांट्स हैं इसमें छोटे छोटे से बीज गिरे होंगे। जो भी फ्लावर मैं यहाँ पे लगाती हूँ उन्हीं के बीज हैं। और इसमें प्लांट देखिए बिल्कुल ना मिट्टी है ना कुछ, और आर्टिफिशियल ग्रास में ये प्लांट जो है वो जर्मिनेट हो गए हैं अपने आप ही। उस साइड से इस साइड आते हैं तो ये हमारे वाइट वाले वनीला वाले मैरीगोल्ड की ब्लूमिंग है इधर, और कैलेंचोज रखे हुए हैं साथ में। ये हमारे येलो टेकोमा, इनमें भी ब्लूमिंग अच्छी चल रही है हमारे, काफ़ी खूबसूरत सी। ये देखिए अभी छोटा ही प्लांट है पर ब्लूमिंग जो है वो अच्छी है इसमें। इसके बाद इधर आते हैं तो आ, बिल्कुल ये हमारे जपा कुसुम भी अच्छी ब्लूमिंग कर रहे हैं। ये प्राइड ऑफ इंडिया है जिसको मैंने बिल्कुल कट आउट कर दिया था और इसमें नए नए ब्रांचेस निकल आए हैं। और ये हमारे चाइनीज़ ऑरेंजेस, ये देखिए काफ़ी सारे देखने में बहुत ही खूबसूरत लगते हैं, पर ये खट्टे बहुत होते हैं। तो इनके जो फ्रूटिंग है ना, वो बहुत ही खट्टी होती है बिल्कुल। और ये हमारे कुंदे का प्लांट है, इसमें भी काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग चल रही है। और इधर से आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे अगेन हमारे ये जपा कुसुम लगे हुए हैं, कुछ हमारे सदाबहार अभी भी ब्लूमिंग कर रहे हैं और हिबिस्कस में भी अच्छी ब्लूमिंग है। इधर से आगे आते हैं तो देखिए ये सारे जो रोज़ेज़ हैं हमारे, सारे रोज़ेज़ बिल्कुल इनको कट आउट कर दिया था। इनमें सारी नई नई लीव्स और ये सब इस्टेब्लिश हो गई हैं और कुछ ही दिन में ये बेहतरीन फ्लावरिंग के लिए रेडी हो जाएंगी। यहाँ पे ये सारे रोज़ेज़ ही हैं मेरे, ये सारे मेरे रोज़ेज़ हैं सब। और देखिए कलियाँ जो हैं वो भी बन के रेडी हो गई हैं। ऑरेंज एंड येलो कलर का फ्लावर इसमें खिलेगा और ये हमारा रेड कलर वाला है। तो इस तरीके से कलियां जो हैं वो सब में बन रही हैं। ऊपर भी हमारे कुछ रोज़ेज़ हैं। तो ये सारे जो रोज़ेज़ हैं सब में कलियां बिल्कुल बनने लगी हैं। बिल्कुल विंटर में बहुत ही अच्छी ब्लूमिंग करते हैं हमारे बिल्कुल रोज़ेज़। और इस साइड में आते हैं तो देखिए यहाँ पे हमारे सारे मैरीगोल्ड के साथ मैंने पीछे डेलिया के प्लांट लगाए थे छोटे छोटे। तो देखिए ये भी बिल्कुल कटिंग्स मैंने लगाई थी अपनी डेलिया की, तो सारे जो हैं वो डेलिया काफ़ी अच्छे हो गए थे। और इनको मैंने पिंच भी कर दिया है, ऊपर से पिंच कर दिया है और अगेन उनकी कटिंग्स मैंने लगा दी है अपने प्लांट में। तो आगे बढ़ते हैं इस साइड में। उस साइड से इस साइड आते हैं जहाँ पे मैंने अपने पिटूनियाज रखे हुए हैं। तो पिटूनिया में भी ऑलमोस्ट हमारे ये डबल पेटल वाले हैं। देखिए ये बहुत ही खूबसूरत ब्लूमिंग है और ये पर्पल कलर का। तो ये सारे डबल पेटल वाले ही हैं, इसमें भी मुझे लग रहा है वाइट कलर के ही फ्लावर खिलेंगे। तो सब में कलियां बन गई हैं और कुछ दिन में ही सब में ब्लूमिंग जो है वो स्टार्ट हो जाएगी। डबल पेटल हालांकि थोड़ा टाइम टेकिंग लेता है ब्लूमिंग के लिए। तो ये सारे जो हैं हमारे डबल पेटल वाले हैं। साथ में छोटे छोटे आपको प्लांट दिख रहे हैं ना, ये पेंजी की मैंने जो मेरी सीडलिंग्स रेडी हुई थी तो उनको यहाँ पे लगा दिया है, शिफ्ट कर दिया। छोटे छोटे प्लांटर में अभी रखा है क्योंकि बहुत ही छोटे छोटे डेलिकेट से प्लांट थे, तो छोटे छोटे प्लांटर में मैंने लगा दिया था। थोड़ा इस्टेब्लिश हो जाएंगे तो इनको बिग पॉट प्रोवाइड कर दूंगी। यहाँ पे भी नीचे की साइड में भी मेरे सारे पेंजी ही रखे हुए हैं। ये सारे मेरे पेंजी हैं लाइन से, जो मेरी सीडलिंग्स रेडी हुई थी। और इस साइड में हमारे सारे क्रिसेंथेमम हैं, सब में देखेंगे आप बर्डिंग जो है वो हो गई हैं और कुछ दिन में ही ये फ्लावर्स जो हैं ये सारे हमारे एनुअल सॉरी क्रिसेंथेमम्स हैं। तो यहाँ पे सारी क्रिसेंथेमम में बर्डिंग हो गई है, कुछ दिन में ये फ्लावरिंग के लिए रेडी हो जाएंगे। और कुछ ये एनुअल सॉरी क्रिसेंथेमम्स जो हैं वो हमारे मदर प्लांट थे जिनमें ब्लूमिंग जो है वो होने लगी है। ये देखिए काफ़ी खूबसूरत लग रहे हैं और ये रेड कलर वाला बहुत ही प्यारा।
और यहाँ पे हमारा येलो कलर का अलमांडा है, चीकू का प्लांट है, मेहंदी का प्लांट है और कुछ नीचे मैंने पीछे डेलिया लगाए हुए हैं और साथ ही में हमारे मैंने बल्ब लगाया हुआ है लीलियम का। और यहाँ पे भी हमारे सारे मैरीगोल्ड हैं। आगे लीलियम के बल्ब मैंने जो लगाए थे वो भी काफ़ी अच्छी ग्रोथ पे है, ये देखिए। और बीच बीच में मैंने डेलिया लगाए हैं, छोटे छोटे वाले जो डेलिया मैंने पॉम पॉम वैरायटी वाली सीडलिंग की थी वो है। और पीछे के साइड में मेरे बिग साइज़ वाले डेलिया मैंने लगाए हुए हैं, पीछे की साइड में है। तो इस तरीके से। और यहाँ पे अगेन हमारे बीच में ये चारों ओर हमारे पिटूनिया है, बीच में भी पिटूनिया देखिए काफ़ी प्यारा फ्लावर, इसमें भी ब्लूम है। और इम्पेशंस हैं, कुछ में ब्लूमिंग स्टार्ट हो गई है। यहाँ पे भी अगेन हमारी पिटूनिया और मैरीगोल्ड। और इस साइड में आते हैं, देखिए ये हमारी कितनी प्यारी अजेलिया ब्लूमिंग कर रहे हैं। ये वाइट वाले स्पेशली बहुत ही प्यारी ब्लूमिंग कर रहे हैं। इनके फ्लावर्स देखिए कितने खूबसूरत ब्लूमिंग कर रहे हैं, बिल्कुल बंचेस ऑफ फ्लावर आ रहे हैं। और ये हमारा पिंक एंड वाइट शेड में। और यहाँ पे हमारे सारे अडेनियम हैं। अडेनियम में भी ऑलमोस्ट ब्लूमिंग जो है वो अच्छी है। ये देखिए ये रेड वाले और इधर भी। तो फ्रेंड्स कुछ ये हमारी विंटर प्लांट्स की ब्लूमिंग है जो स्टार्ट हो गई है और कुछ हमारे प्लांट्स जो अच्छे से इस्टेब्लिश हो गए हैं। देखिए इधर भी हमारे इम्पेशंस काफ़ी अच्छे से इस्टेब्लिश हो गए हैं और ये सारे पिटूनियाज भी बिल्कुल ब्लूमिंग के लिए रेडी हैं, सब में कलियां बन गई हैं और ऑलमोस्ट सभी जो है ना मेरे डबल पेटल वाले निकल रहे हैं। तो कहीं कहीं अभी ही सिंगल पेटल वाले निकले हैं मेरे फ्रंट गार्डन में। बाकी सारे जितने भी मैंने प्लांट्स लगाए ना सब ऑलमोस्ट डबल पेटल वाले ही निकल रहे हैं। और ये फ्लावर जो है देखिए बिल्कुल ड्राई अप भी हो गया है। तो इस तरीके से पिंचिंग ज़रूर करते रहें जो फ्लावर ड्राई हों। तो ये देखिए इस तरीके से कुछ हाल चाल है हमारे terrace garden का। और जो सीडलिंग्स मैंने लगाई थी ना अपनी अडेनियम्स की, तो देखिए ये भी हमारी काफ़ी अच्छी और हेल्दी हो गई हैं सारी ही, सारी सीडलिंग्स काफ़ी अच्छी हैं हमारे अडेनियम की। और अडेनियम अभी भी हमारा काफ़ी अच्छी ब्लूमिंग कर रहा है, सभी प्लांट में ऑलमोस्ट कलियां हैं, फ्लावरिंग है। तो कुछ इस तरीके का व्यू है हमारे terrace garden का। आई होप आप लोगों को पसंद आया हो। और कुछ हमारे देखिए लहसुनिया की बेल में भी ब्लूमिंग इस समय चल रही है। तो बस इसी ब्लूमिंग के साथ आप लोगों से लेती हूँ विदा। फिर मिलूंगी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ और कोई नए इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए thanks for watching my video and happy gardening to all of you friends. Bye. Hope you like and enjoy my terrace garden view.